नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूं कि कैसे आप e-commerce business के लिए GSTR-1 को फाइल करेंगे। हाँ जी दोस्तों, e-commerce business जो कि एक अलग तरीके से जिनकी रिटर्न GSTR-1 file होती है, जहां पे B to C sale ninety percent होता है, बी टू बी सेल बहुत कम होता है। तो जब आप अनरजिस्टर्ड पर्सन को यानी कस्टमर को, बिजनेस टू कंज्यूमर को या कस्टमर को सेल करते हो तो बी टू सी सेल होती है। और जब आप बिजनेस टू बिजनेस करते हो यानी एक रजिस्टर्ड पर्सन को, जब रजिस्टर्ड पर्सन को सेल करते हो, आप रजिस्टर्ड हो और फिर रजिस्टर्ड पर्सन को सेल करोगे तो बी टू बी सेल होगी। तो ऐसे केस में कैसे आप GSTR-1 को फाइल करेंगे, क्योंकि जब आप e-commerce business करते हैं तो आप अपनी सेल अमेज़ोन, Flipkart या Meesho के माध्यम से करते हैं। तो इस तरह के केसेस में कैसे फाइल करेंगे पूरा कंप्लीट process बताने वाला हूँ, चलिए समझेंगे डिटेल में। तो सबसे पहले तो देखो इस प्रकार से एक रिपोर्ट निकलेगी आपकी। हालांकि रिपोर्ट मेरी बड़ी थी लेकिन मैंने उसमें से जो काम चीज़ें थी वो रख लिया है, जैसे कि कस्टमर का स्टेट जो कि रिटर्न के लिए GSTR-1 के लिए चाहिए होगा, कस्टमर का स्टेट जिस भी स्टेट में उसको डिलीवर हुआ या शिप हुआ, फिर आइटम का एच एस एन कोड और आइटम का नेम, फिर GST rate, quantity, taxable value, ठीक है, ये मेरी टैक्सेबल वैल्यू है, टैक्सेबल वैल्यू चाहिए होगी, फिर IGST, CGST, SGST, ये सारी चीज़ें चाहिए होती है GSTR-1 को फाइल करने के लिए। इतनी रिपोर्ट होती है जो कि एक बी टू सी सेल्स की एंट्री को करने के लिए चाहिए होगी। मैं इसको सब टोटल लगा के C G S T, S G S T, I G S T और टैक्सेबल वैल्यू और क्वांटिटी में सब टोटल लगा के इसके रिपोर्ट को थोड़ा और अच्छे से कर लेता हूँ। देख सकते हैं ये आ गया, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो स्टेट वाइज रिपोर्ट आ गई कि ये स्टेट वाइज है। अब देखो इसकी सबसे पहले तो अकाउंटिंग होगी। अकाउंटिंग में कई सारे मेथड है। अब जैसे कि एंट्री कम है ये, लेकिन कई बार होता क्या e-commerce प्लेटफॉर्म पे आपकी एंट्री बहुत सारी होती है, 2000, 3000, 4000। ऐसे में आप एक एक बिल की एंट्री अपने सॉफ्टवेयर में करोगे तो आपका सॉफ्टवेयर का डाटा हैवी हो जाएगा। हालांकि बहुत सारे मार्केट में अलग-अलग सॉफ्टवेयर है, लेकिन टैली के अंदर अगर आप करोगे तो ये हैवी हो जाएगी, क्योंकि अगर एक महीने की 3000 एंट्री है तो 12 महीने की एंट्री इतनी हैवी हो जाएगी कि आपका टैली हैंग करने लगेगा। तो बिल वाइज अगर एंट्री करोगे तो प्रॉब्लम आएगी। यहाँ पे मैं स्टेट वाइज एंट्री करके मैंने टैली में रिपोर्ट बनाया हुआ है। देखो ये रिपोर्ट है और इसकी एंट्री हम लोगों ने टैली में स्टेट वाइज किया हुआ है। आपको दिखाता हूँ, टैली पे आ गए, डिस्प्ले पे आ गए, स्टेचुरी रिपोर्ट पे आ गए और GSTR-1 पे आ गए। टैली के थ्रू ही फाइल करेंगे GSTR-1, ठीक है। तो यहाँ पे मैं नौ दिसंबर मंथ निकाल लेता हूँ। दिसंबर मंथ की फाइल करने जा रहे हैं हम। दिसंबर तेईस की, तो ये दिसंबर तेईस निकाल लिया। ये देखो दोस्तों, अब यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, ये सारी एंट्री कर रखी है हमने। ये वाली एंट्री गलत हो रही है, एक्सपोर्ट में नहीं आएगी। ये वाली एंट्री एक एक्स्ट्रा हो रही है, इसको डिलीट कर लेते हैं पहले, क्योंकि जितनी भी है मेरी सब बी टू सी सेल है, तो एक्सपोर्ट वाली सेल नहीं होगी। हाँ, अब यहाँ देखो टैक्सेबल वैल्यू कितना है, तैंतीस दो सौ बहत्तर। यहाँ देखो तैंतीस दो सौ बहत्तर, टैक्स हो गया five nine zero seven, five nine zero seven, forty forty rupees का सी और एस, ठीक है, ओके। तो इसकी एंट्री कैसे करिए मैं आपको दिखाता हूँ, एंट्री को खोल के दिखाते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, स्टेट वाइज रिपोर्ट हमें मिल जाएगी। देखो ये स्टेट वाइज रिपोर्ट आ गई है। इसको किसी भी स्टेट को एंटर कर लेते हैं और यहाँ दिखाता हूँ मैं आपको, हर एक स्टेट की एक सिंगल एंट्री कर रखी है, ठीक है। जहाँ पे आइटम ले लिया, क्योंकि क्वांटिटी भी हमें मिल जाती है कि उस स्टेट में कितनी क्वांटिटी सेल हुई है, ठीक है। किसी स्टेट में चार हो सकती है, पाँच हो सकती है, तो अलग अलग स्टेट्स की होती है। जब टोटल सब टोटल लगाओगे तो ऐसे निकल के आएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक क्वांटिटी है, यहाँ भी एक क्वांटिटी, इसका रेट ये है और उसके हिसाब से एच एस एन कोड आइटम पे सेट है। तो ये जो करना है आपको वो करना है पी ओ एस इनवॉइस के अंदर, क्योंकि ये जो एंट्री है मेरी पी ओ एस इनवॉइस के अंदर है। सबसे पहले पी ओ एस इनवॉइस का फॉर्मेट बनाना होगा। कैसे बनाना होगा, बाहर निकलेंगे, अल्टर पे आएंगे, गेटवे ऑफ टेली पे आके, और यहाँ से आ जाएंगे वाउचर टाइप पे। वाउचर टाइप पे आएंगे, वाउचर टाइप पे आके यहाँ पे ऑनलाइन सेल दिखाता हूँ मैं आपको, पहले से बना रखा है मैंने। ऑनलाइन सेल, सेल के अंडर ग्रुप में रख लिया, और उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन होता है use for P O S invoicing, बस इसको आपको यस करना है। मैंने ऑलरेडी यस किया हुआ है, आपको बस यस करना है। फिर जैसे ही यस कर लेंगे, वाउचर एंट्री में आएंगे, एफ एट करके आपको बस वो हेड सेलेक्ट करना होगा ऑनलाइन सेल का, वो वाउचर टाइप सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि मैंने किया हुआ है। तो आपको दिखा देता हूँ, display statutory report G S T R one, यहाँ आ गए, और यहाँ आने के बाद ये देखो, सो इसको करते हैं ओपन। देखो पी ओ एस इनवॉइस की एंट्री हो रही है, जहाँ पे आइटम की डिटेल्स ये आ गई हमारी कि ये ये आइटम है और टोटल थ्री इनवॉइस है। कौन से स्टेट में है ये, नवंबर मंथ में आ गया। एक मिनट, दिसंबर निकाल लेते हैं क्योंकि दिसंबर के कर रहे थे फाइल। दिसंबर तेईस निकाल लिया।
मैं आपको ले चलता हूँ इधर, ये देखो अंडमान निकोबार आइसलैंड, यहाँ देख सकते हैं एक क्वांटिटी है सेल की और इस पर output I G S T eighty one rupees है। सिंपल है, कुछ नहीं किया। यहाँ से नोट एप्लीकेबल करेंगे बिल टू में और सिर्फ यहाँ पे बस आपको स्टेट लेना है, स्टेट का नेम जो कि इस शीट के अकॉर्डिंग है, देख सकते हैं ये आ गया स्टेट का नेम, ये हमने लिख लिया। यहाँ पे अनरजिस्टर्ड लेना है, अनरजिस्टर्ड और कंज्यूमर, फिर एंटर करेंगे, फिर सेल अकाउंट आ गया, फिर ये आइटम ले लिया हमने, आइटम का एचएसएन कोड, क्वांटिटी, रेट, ये सब ले लिया, इसके ऊपर टैक्स लगा दिया, एंटर करेंगे। फिर यहाँ पे जो गिफ्ट वाउचर है, यहाँ मल्टी पेमेंट मोड ऑप्शन कर लेना यस, तो जो भी आपने डेटर का लेज़र बनाया होगा वो डेटर का लेज़र आ जाएगा। जैसे कि मैं Meesho की सेल की एंट्री कर रहा हूँ क्योंकि Meesho के थ्रू हुई है और पेमेंट भी मेरे को Meesho के थ्रू आना है, तो यहाँ पे आपको एक लेज़र बनाना होगा जो कि सन्ड्री डेटर में बनाना होगा, जैसे मैंने Meesho सेल बना रखा है। इसकी स्पेलिंग सही कर लेते हैं, स्पेलिंग गलत है, M double E S O, Meesho sales, Meesho sales. Sundry debtor के अंडर ग्रुप में रखना है और यहाँ रखना है आपको अनरजिस्टर्ड, ठीक है, अनरजिस्टर्ड में रखना है क्योंकि सारी सेल हमारी बी टू सी वाली होने वाली है, इसलिए आप अनरजिस्टर्ड रखना। फिर उसके बाद जो भी वो इसका टोटल वैल्यू होगा वो रख लिख देना यहाँ, क्योंकि जो Meesho से पैसे लेने हैं वो पाँच सौ इकतीस रुपये का लेना है। तो जब आप ये ऐसा करोगे, इसको सेव करोगे, तो Meesho सेल के लेज़र में ही पाँच सौ इकतीस रुपये जाएगा, ठीक है। इसी से हमें लेना होगा, ना कि किसी कस्टमर से लेना होगा, क्योंकि ऑनलाइन सेल में यही होता है कि पेमेंट हमें जिस प्लेटफॉर्म से सेल कर रहे हैं उसी से आती है। मैं आपको दिखाता भी हूँ, ये देखो, ये देखो पाँच सौ इकतीस रुपये। फिर उसके बाद जो भी इनके चार्जेस होंगे लेस करके फाइनल अमाउंट आएगा। अभी डिस्प्ले स्टोचरी और GSTR-1 पे आ गए। GSTR-1 पे आने के बाद यहाँ से करते हैं डेट चेंज, एक दिसंबर तेईस से इकतीस दिसंबर तेईस। सो ये तो समझ में आ गया कि एंट्री कैसे करनी है, और उसके बाद आपको सारी एंट्रियाँ कर लेनी है, जैसे कि मैंने यहाँ कर रखी है। देखो तैंतीस दो सौ बहत्तर, तैंतीस दो सौ बहत्तर और ये फाइव नाइन ज़ीरो सेवन का आ गया amount, four point six five, four point six five, तो ये पूरा कंप्लीट हो गया।
सेल कंप्लीट होने के बाद हमारी रिटर्न रेडी है। यहाँ चेक कर लेना कोई मिसमैच तो नहीं है। कोई मिसमैच होगा तो यहाँ बता देगा, कोई भी मिसमैच नहीं है। आप उसके बाद एच एस एन समरी देख लेना क्या एच एस एन सारे प्रॉपर डले हुए हैं। सो एच एस एन कोड आप ज़रूर चेक कर लेना, क्योंकि सबसे ज़्यादा एरर एच एस एन कोड में ही आता है। एच एस एन कोड आपको सिक्स डिजिट या एट डिजिट रखना ही होगा, इससे कम रखोगे तो एरर आ जाएगा। ठीक है, जैसे मेरे केस में तो ओके है। अभी करना क्या है, सिंपल है, पोर्टल पे आएंगे, डैशबोर्ड पे आ जाते हैं। डैशबोर्ड पे आके फाइल रिटर्न पे आएंगे, फाइल रिटर्न पे आके यहाँ पे लगाएंगे, मंथ सेलेक्ट करेंगे जिस भी मंथ को जिस भी मंथ की फाइलिंग करने जा रहे हैं। तो यहाँ से मैंने सेलेक्ट कर लिया टैक्स पीरियड, मंथ ले लिया दिसंबर, प्रिपेयर ऑनलाइन पे जाऊँगा। यहाँ से इसकी फ़ाइल को एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से एक्सपोर्ट पे जाना होगा, GST return में जाना होगा और एक्सपोर्ट में जाना होगा, कॉन्फ़िगरेशन और लोकेशन सेलेक्ट करेंगे जहाँ भी सेव करना चाहते हैं। चलिए कर लेते हैं लोकेशन को सेलेक्ट। लोकेशन को कर दिया पेस्ट। देखो मैं सबकी फ़ाइल सेपरेटली एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, तो इस ऑप्शन को यस करना, जहाँ से आपकी H S N file, document summary और बी टू सी इनवॉइस की डिटेल, एच एस एन कोड की डिटेल अलग अलग आएगी। ठीक है, एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे। थोड़ा सा टाइम लेगा। देखो इसने सारी हमारी जियोशन फाइल बना दी है। करना क्या है, पोर्टल पे आना और एक एक करके सेलेक्ट करना है फाइलों को। सो सबसे पहले बी टू सी सेलेक्ट कर लिया, रिफ़्रेश करेंगे, देखो एक भी एरर नहीं। देन उसके बाद यहाँ से सेलेक्ट करेंगे H S N code, refresh कर लिया, कोई भी एरर नहीं। उसके बाद यहाँ सेलेक्ट करना होगा डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट किया, रिफ़्रेश किया, अभी back to file GSTR1 पे आ जाते हैं। यहाँ से tax period दिसंबर मंथ, सर्च पे क्लिक, प्रिपेयर ऑनलाइन। सो देख सकते हैं बी टू सी सेल ये आ गई हमारी, ये एक डॉक्यूमेंट, ये एच कोड। जनरेट समरी पे जाएंगे, रिफ़्रेश करेंगे और देख सकते हैं, दिखाता हूँ आपको। देखो ये हमारी आ गई टैक्सेबल वैल्यू, और यहाँ पे आ जाओ, ये देखो सेम है, यहाँ से भी देख सकते हो। देखो तैंतीस दो सौ बहत्तर, तैंतीस दो सौ बहत्तर, five nine zero seven, five nine zero seven, forty point six five, ये देखो बिल्कुल सेम, और यही वैल्यू हमारी एच एस में बन के आई है। देखो टोटल वैल्यू यही बन के आई है। अब देखो होता क्या है, जो e-commerce business होते हैं इसमें ट्रांजैक्शन बहुत सारी होती है, किसी की दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार है। अब ऐसे में अगर इनवॉइस वाइज डिटेल अगर आप टैली में डालोगे तो डाटा हैवी हो जाएगा, दूसरे तीसरे महीने में हैंग करने लगेगा, चलेगा नहीं सही से। तो हम स्टेट वाइज फिल्टर करके इस प्रकार से एंट्रियाँ कर सकते हैं। बिलिंग पर्पज़ के लिए आपका रॉ डाटा जो एक्सेल में आता है बिलिंग के रिकॉर्ड के लिए आप वो रख सकते हो, लेकिन अकाउंटिंग के लिए आप ऐसे करके कर सकते हो रिटर्न फाइल, क्योंकि एक एक बिलों को चढ़ाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। जिसका छोटा काम है चल जाएगा, लेकिन जिसका बड़ा काम है, हज़ार दो हज़ार ट्रांजेक्शन एक ही महीने में होती है, वो टैली में कर ही नहीं पाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से तो आपको यहाँ पे एंट्री करनी है सेल की और रिटर्न प्रिपेयर करना होगा टैली में। ठीक है, अभी यहाँ क्या करना है, फाइल स्टेटमेंट पे जाना है और उसके बाद सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से ऑथराइज सिग्नेचरी को। चलिए ओटीपी जनरेट कर लिया मैंने, ओटीपी भर देते हैं इसको, फिर फाइल करते हैं। सो दोस्तों देखा आपने इस प्रकार से e-commerce business के लिए GSTR-1 को फाइल करना है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।